वेलकम अगेन, माइनेम इस सुनिल को सिक, आप देख रहे हैं सलूशन बज, आज हम सीखिंग थर्ड जनरेशन ओफ कम्प्यूटर, थर्ड जनरेशन के अंदर क्या क्या था कम्प्यूटर में, हमारी जो पिछली जनरेशन थी, उनसे क्या बैस्ट था इस जनरेशन के अंदर, चलिए सिखते हैं, थर्ड जनरेशन जो कम्प्यूटर की थी हमारी, वो 1965 से लेकर 1971 तक चली, 1965 से लेकर 1970 तक, इसमें क्या था कि, ट्रांजिस्टर की जनरेशन अब IC का यूज किया गया, IC means integrated circuit, एक बार इसको पढ़ लेते हैं, ता पीड ओफ थर्ड जनरेशन वाज फ्रॉम 1965 तो 1971, दा कम्प्यूटर ओफ थर्ड जनरेशन यूज इंटिग्रेटीड सर्कीट, ICs, इन पैलेश ओफ ट्रांजिस्टर, एस सिंगल IC, हैज मैनी ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, एंड कापिस्टर, अलोंग विद दा एस्सोसियेटिड सर्कुटरी, यहाँ पर हमने क्या स दिख्या, जो ट्रांजिस्टर, रजिस्टर, एंड कापिस्टर को एस्सोसियेट करके IC बना दिया, देखते हैं आगे, यहाँ पर यह थर्ड जनरेशन ओफ कम्प्यूटर की पिक्चर है, दा मेन फीचर ओफ थर्ड जनरेशन आर, IC यूज़्ट, मोर रिलाइबल, इन कंप पॉर्टिड हाई-लेवल लेंग्वेज, थर्ड जनरेशन कम्प्यूटर नेम वर, क्या-क्या थे, थर्ड जनरेशन के कम्प्यूटर के, उनके एक्जाम्पल है, IBM 360 सीरीज, Homewell 6000 सीरीज, PDP, Personal Data Processor, IBM 370-168, TDC 316, यह थे कम्प्यूटर के नेम, जो पुरा ने थे, मारे कम्प्यूटर, नेक्ट स्लाइड में, तब तक बने रही है हमारे साथ, और सीखते रही है, कम्प्यूटर फंडामेंटल, अगर हमारा वीडियो पसंद आता है, तो आप लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, और तब तक देखते रही है, सॉलूशन बज,